फ्रेंट्स आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे है एक ऐसे टेंपल की जो की तामिलाडु राज्य के महाबलिपूर्म शहर में समंदर के किनारे मौझूद है इस मंदिर का नाम है शहर टेंपल ये मंदिर करीब 1300 साल पुराना है और इस मंदिर परिसर में काफी सारी अपरतिम और रहस्य में चीजे मौझूद है लेकिन ये अपरतिम मंदिर किस भगवान को समर्पित है भगवान शिव या भगवान विष्णू जी को अभी तो मंदिर के अंदर प्रवेश रेस्ट्रिक्टेड है यहाँ सालों से रिनोविशन का काम चल रहा है और यहाँ अंदर जाने के लिए पर्मिशन नहीं है परन्तु इस मंदिर के पुराने फोटोग्राप्स देखने से यह पता चलता है कि यहाँ एक गर्भगुरु में भगवान विशनुजी की अप्रतिम और बड़ी सी मुर्ती शैन मुदरा में मौजुद है विशनुजी एक बड़े से साप को अपना बेड़ बना के शैन मुदरा में विराजमान है यह मुर्ती यहाँ 1300 साल पहले स्तापित की गई थी और अब आप देख सकते हो कि मुर्ती का एक हाथ नश्ट हो चुका है पैर का एक बाग भी मिसिंग है विश्णु जी के चेरे के एक्स्प्रेशन भी ठीक से दिखाई नहीं दे रहे है ऐसे स्थिती में भी 1300 साल बाद ये मुर्ती कितनी सुन्दर दिखाई दे रही है तो सोचिए 1300 साल पहले जब ये बनाई गई होगी तब कितनी आकर्शक होगी फ्रेंड्स जैसी कि आप देख रहे हो ये मंदीर समंदर के किनारे मवजूद है लोकल्स के अनुसार सेकडों सालों तक विष्णूजी की मुर्ती पानी के अंदर समा जाती थी और इसी के वज़े से इस मंदीर का प्राचिन नाम जला शैना मंदीर मतलब पानी में विश्राम करता हुआ मंदीर था तो क्या हम ये कह सकते है कि ये मंदिर विश्णुजी को समर्पित है चीजों को और अच्छे से समझने के लिए इस मंदिर परिसर की बाकी जगर का निरिक्षन करते है इस मंदिर के पूरवी दिशा के एक चेंबर में आपको ये भववे शिवलिंग दिखाए देगा जो कि भगवान शिवजी का प्रतिक है दुर्भागे की बात ये है कि सुन्दर सा शिवलिंग अब तूट चुका है लेकिन इसे देखके आप अंदाजा लगा सकते है कि इसे तेरा सो साल पहले किसी एडवांस टेकनोलोजी का उपयोग करके बनाया गया होगा ये बसल नाम के एक फत्तर से बनाया गया है और आज भी तूटने के बाद कितना शाइन कर रहा है मंदिर के पश्चिमी दिशा की एक गर्भगुरुमे में भी एक बड़े से शिवलिंग की स्तापना की गई थी अनफॉर्चुनेटली अब ये शिवलिंग गायब है यही पे एक दिवार में आप ये सुंदर नकाशी देख सकते हैं जिसमें भगवान शीव और माता पारवती बैटी है और वो भी अपने पुत्र के साथ हम सबको पता है भगवान शीव और माता पारवती के दो पुत्र थे तो क्या आप बता सकते हैं कि इस नकाशी में दिखाएगए पुत्र का नाम क्या है कमेंट सेक्षन में जरूर बताईए फ्रेंट्स हमें कई इत्यासकार ये बताते हैं कि भगवान विश्णुजी और भगवान शीव जी के भक्त हजारों सालों से लड़ते आ रहे हैं कि शीव जी और विश्णुजी में सर्वश्रिष्ट कोन है लेकिन इस मंदिर को विजिट करने के बाद ये धारना गलत साबित होती है क्योंकि इस 1300 साल प्राचिन मंदिर में दोनों भगवान शीव और विश्णुजी विराजमान है और सालों से इनकी पुजा की जाती है फ्रेंड्स ये जो शोर टेंपल कॉम्पलेक्स है यहाँ दो टावर्स बनाए गए है जो की पिरेमिड की तरह दिखाए देते है इन टावर्स की उचाई तकरिबन 60 और 50 फीट के बराबर है और ये दोनों टावर 50 फीट के स्क्वेर शेफ फ्लैटफॉर्म पे बनाए गए है इस मंदीर को इसकी लोकेशन और कॉम्पलिकेट आर्किटेक्चर के वज़े से युनेसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दरजा प्राप्त है ये भव्वे मंदीर संपूर्न तरीके से ग्रैनेट फत्तरों से बनाया गया है जबकि इस परिसर के कुछ और मॉनुमेंट्स में इटो और गारों का उपयोग किया गया था मावलिपूर्म एक प्राचिन एतियासिक शहर है जहाँ प्राचिन सेकडो मॉनुमेंट्स मौजूद है यह जो शोर टेम्पल है इसे फत्तरों को एक के उपर एक रखके बनाया गया है जैसे आप आज के मॉडरन एज में बिल्टाउन आर्किटेक्चर कहते है मावलिपूर्म में ही आप कुछ और मॉनुमेंट्स देख सकते है जैसे की केव टेम्पल जिसे एक ही फत्तर को काट के बनाया गया है यह बड़ी सी नकाशी जो एक ही फत्तर को तराश के बनायी गई है यहा एक और जगह आपको ऐसे मॉनोलिपूर्म में ही मौजूद बाकी मॉनुमेंट्स से काफी अलग है जिसे हजारों ग्रानेट फत्तरों के ब्लॉक से बनाया गया है और ये आज भी शांदार तरीके से खड़ा है ये मंदिर के चारों तरप के दिवारों पे आपको सेगडों नंदी जी दिखाई देंगे हर एक नंदी जी को एकी ग्रानेट फतर से तराश के बनाया गया है ऐसा बोला जाता है कि यहां कुल 108 नंदी हुआ करते थे जिसमें से काफी सारे अभी या तो मिसिंग है या तूट चुके है 108 नंबर का क्या महत्व है हमारे हिंदु धर्म में यह आप अच्चे से जानते है यहां आपको एक अजिब सी नकाशी दिखाई देगी यह काफी यूनिक है और हमने ऐसा कभी किसी मंदिर में नहीं देखा फ्रेंड्स यह नकाशी किसी प्रानी की है और इसके सर को काट दिया गया है और वो यहां नीचे गिरा हुआ है एक्च्वल में सर को काटा नहीं गया है लेकिन एकी फत्तर को इतने कुशलता से तराशा गया है कि आपको ये देखने के बाद ये प्रतित हो कि इस प्राणी के सर को धड़ से अलग किया है और सर नीचे गिरा हुआ है यहाँ विजिट करने वाले काफी सारे लोग इस नकाशी को देख के ये मानते है और दावा करते है कि यहाँ प्राचीन काल में मंदिरों में जो जानवरों की बली देने की प्रताती उसे दर्शाया गया है पर क्या सच में यहाँ प्राणियों की बली के प्रता को दर्शाया गया है बिल्कुल भी नहीं बलकि यहां हमारे पुरानों में मुझूद एक अइतियासिक कथा को दर्शाया गया है इसके बगल में ही आपको ये बड़े आकार में शेर की नकाशी दिखाई देगी और इस शेर के उपर एक देवी भी विराजमान है और इसके अंदर एक छोटे रूप में जो आप नकाशी देख रहे है ये माता पारवती के महिशासुर मर्दिनी अवतार को दर्शाया गया है ऐसे कम ही लोग होंगे जिने ये पता नहीं होगा कि माता पारवती ने महिशासुर मर्दिनी अवतार लेके एक 12 रुपी राक्षस जिसका नाम मैशासूर था उसका वत किया था इस एतियासिक धर्मी गटना को विबिन्न प्रदशों के काफी सारे प्राचिन मंदिरों में भी दर्शाया गया है जो की हमने हमारे चैनल के कई वीडियोज में दिखाया है जहां राक्षस मैशासूर को एक भैस के रूप में दिखाया गया है महावलिपूरम में ही मवजूद मैशासूर मर्दिनी केव मंदिर में राक्षस मैशासूर को ऐसे रूप में दर्शाया गया है जहां उसका सिर्प भैस का है और बाकी शरीर मनुष्य का है पर शोर टेंपल की ये नक्काशी एक मेवा ऐसी नक्काशी है जहां महिशासुर राक्षस को पुरे भैस के आकार में दिखाया गया है और जिसका सर धड़ से अलग किया गया है लगता है महिशासुर मर्दिनी की पुजा प्राचीन काल में महाबलीपुरम में रहने वाले लोग बड़े भक्तिभाव से करते होंगे क्योंकि ये कार्विंग्स आपको महाबलीपुरम के हर एक मॉनुमेंट्स में दिखाये देगी फ्रेंट्स आर्केलोजिकल डिपार्टमेंट के अनुसार ये मंदिर का निर्वान आठवी शताब्दी में किया गया था लेकिन कुछ हिस्टॉरियन के अनुसार ये मंदिर उससे भी पुराना है शायद इस मंदिर परिसर में मौझूद ये पानी की टैंक को एक्जामिन करने के बाद हमें कुछ हिल्प हो जाए यहाँ बने ये अजीब सी जानवर की नकाशी को जरा गौर से देखिए पहली नजर में ये आपको लेगेगा कि एक सुवर की या जंगली सुवर की नकाशी है पर जरा गौर से देखने पे ये पता चलेगा कि इसके नाक की बनावट सुवर के नाक की बनावट से काफी अलग है अगर ये नकाशी किसी सूवर की नहीं है, तो कौन से जानवर की है? आज के एज में ऐसा दिखने वाला प्रानी पूर्तवी पे उपलब्द नहीं है लेकिन सर्प्रैजिंगली एक ऐसा विलुत्त जानवर कभी हुआ करता था जो नकाशी में दिखाये गए जानवर से एकदम मेल खाता है इस जानवर का नाम था डियोडिन जो की एक सुवर की प्रजाती थी और उसका स्ट्रक्चर इस नकाशी में दिखाये गए जानवर से काफी मेल खाता है परन्तु ये प्रानी लाखो साल पहले ही धर्ती से विलुपत हो गए थे तो इस प्रानी की नक्काशी तेरा सु साल पहले बनाए गए इस मंदिर में कैसे बनाई गई थी प्रेंट्स कुछ लोग ये भी बोलेंगे कि ये नक्काशी बनाते हुए कारागिर से गलती हुई थी और उसको एक्च्छल में एक सुवर की नक्काशी या बनानी थी पर गलती से कुछ और बना दिया परन्तु ऐसा बिलकुल भी नहीं है इसी प्रानी की नक्काशी आप महाबलिपूरम शहर में मवजूद बाकी जगर भी देख पाओगे तो इसका मतलब यही है कि ये नकाशी बनागते वक्त कोई गलती नहीं हुई है और ये प्रानी की नकाशी विलुक्त हुए हुए जानवर की ही है परन्तु ये कैसे संभव है ये संभव तभी हो सकता है अगर ये मंदिर लाखों साल पहले बनाया गया होगा या फिर जिन कारागिरों ने ये बनाया है वो टाइम ट्रैवल करके प्राचिन यूग की सारी जानकारिया प्राप्त करने में काबिल होंगे या उन कारागिरों ने शास्त्रों को पढ़के प्राचिन काल की सारी जानकारिया प्राप्त की होगी और ये कोई एक प्रमान नहीं है करनाडगा के कई प्राचिन मंदिरों में भी आपको ऐसी नकाशिया देखने को मिलेगी जो आपको ये सोचने पे मजबूर कर देगी फ्रेंड्स आपके इस बारे में क्या विचार है ये कमेंट सेक्षन में जरूर बताईए फ्रेंड्स ये जो शोर टेंपल है ये लाखों लोग विजिट करते हैं और यहाँ आके आपको एक अजीब सी उर्जा का ऐसास होगा हर दिन सुरज की पहली किरन इस मंदिर में बने हुए शिवलिंग पे आके गिरती है इस शिवलिंग को ऐसे ही यहाँ पोजिशन किया गया है ये सब देखके ये तो मानना होगा कि हमारे पूरवज हजारों सालों पहले ही साइंस का पूरा ग्यान रखते थे इस मंदिर के दिवारे ग्रानेट फत्तर से बनाई गई है परन्तु ये शिवलिंग और ये मंदिर में टॉप में मौजूद फत्तर को ब्लैक बसाल्ट रॉक से बनाया गया है और ये भी फत्तर देखके ही लग रहा है कि किसी एडवांस मशीन का उपयोग करके इस फत्तर को तराशा गया होगा और सबसे अजीब बात ये है कि मावली पूरम और आसपास के परिसर में ब्लैक बसाल्ट फत्तर बिलकुल भी पाया नहीं जाता मतलब किसी दूसरी जगे से ये फत्तर को यहां लाया गया था परन्तु ये बात काफी अजीब लगती है कि ऐसा क्यों किया गया होगा इस मंदिर को ऐसे डिजाइन क्यों किया गया होगा इतनी मैनत करके किसी दूसरी जगे से ब्लैक बसाल्ट पत्तर लाके यहां पे शिवलिंग और मंदिर के उपर शिकर पे ये पत्तर क्यों लगाया गया होगा क्या ये सब किसी खास उद्देश से किया गया होगा जो आज हमारे समझ के परे है फ्रेंट्स माबलेपुरम के हजारों मनुमेंट्स देखके आपको ये समझ में आएगा कि कोई तो ऐसी एडवांस टेकनोलोजी प्राचिनकाल में इन लोगों के पास होगी जिससे इन बड़े-बड़े पत्तरों को इतने कुशलता से काटा और तराशा गया होगा इस मंदिर ने 2004 में जो बयानक सुनामी आई थी उसे भी आसानी से जहला था जबकि आज के modern age के instruments का उपयोग करके कितनी सारी बनाई गए structures गिर गए थे लेकिन तब भी ये 1300 साल पुराना मंदिर शान से खड़ा था और आज भी शान से खड़ा है In fact ऐसे बोला जाता है कि सुनामी का पानी कम होने के बाद इस मंदिर परिसर और इस बीच परिसर में काफी सारे monuments रेत से उपर आके दिखने लगे जो की सेकडो सालों से रेत में दबे हुए थे Friends बारावी शताब्दी में एक European वैपारी मारको पोलो ने महाबलेपुरम विजिट किया था तब उसने इस जगा को सेवन पगोडा का नाम दिया था कुछ देशों में लोग इस प्रकार से बने हुए structures को पगोडा कहते हैं तो ऐसे माना जाता है कि मारको पोलो ने जिस सेवन पगोडा का जिक्र किया था ये शोर टेमपल उन साथ में से एक है तो सवाल यह है कि बाकी छे पगोडा कहा गए तो जब 2004 का सुनामी के दोरान जब समंदर का पानी करीब 500 मिटर अंदर चला गया था तो लोकल लोगों ने देखा कि पानी की अंदर कई मंदिर मौजूद है तो फ्रेंट्स इसके बाद 2005 में ASI और इंडियन नेवी ने मिलकर एक आपरेशन चलाया और यह पाया कि पानी के अंदर बहुत सारे प्राचीन मंदिर मौजूद है और इन सब मंदिरों को लगबग वही काल में बनाया गया था जब यह शोर टेंपल बनाया गया था तो हम यह मान के चल रह सकते है कि बाकी छे पगोड़ा आज समंदर में समा गये है और यह बात सज भी हो सकती है क्योंकि साइन्टिफिकली यह एविडेंस है कि 13 शतापदी में एक भयानक सुनामी आई थी और शायद उसी सुनामी के वज़े से सी लेवल बढ़ गया और कुछ बंदिर जलमग न हो गये लेकिन फ्रेंड्स यह शोर टेंपल आज भी शांदार तरीकी से खड़ा है और आने वाले सदियों तक ऐसे ही खड़ा रहेगा तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को अब यही समाप्त करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिए तो जल्दी मिलते एक नए वीडियो के साथ तब तक टाटा बाई बाई